Hello दोस्तों, मैं राज और Raj Induction में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो वीडियो का टॉपिक रहेगा वो Bajaj company, Havells company, Philips company, Inalsa, Preeti. दोस्तों इतने सारे आप इंडक्शन देख रहे हो, इसमें एक पीसीबी लगी रहती है। इस टाइप की पीसीबी का आप पिक देख लो, इसमें एक प्रॉब्लम क्रिएट होता है, बहुत लगभग 80% प्रॉब्लम आता है, जिसमें से हमारे मैकेनिक भाई 30% ही इसको रिपेयर कर पाते हैं, 70% इसको रिपेयर नहीं कर पाते। लेकिन दोस्तों आज मैं वीडियो बना रहा हूँ, पूरा वीडियो को वॉच कीजिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। इसमें थ्योरिकल बताऊंगा और प्रैक्टिकल बताऊंगा। अगर दोस्तों वीडियो का आप पूरी कंप्लीट देखते हैं ना, तो मेरा इतना अनुमान है कि दोस्तों इस प्रॉब्लम में कभी आप नहीं फंसोगे। क्या प्रॉब्लम है सबसे पहले यहाँ पे फेस करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इसको सप्लाई देता हूँ। सप्लाई देने के बाद दोस्तों यहाँ से मैं ऑन करता हूँ। ऑन करने के बाद दोस्तों अभी आप देख सकते हैं अपने एम्पियर मीटर में यहाँ पे देख सकते हैं कि एम्पियर लेता है, छोड़ता है, लेता है, छोड़ता है। ओके, ये कितने वाट में होता है दोस्तों? तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा 1600 वाट में अभी सेलेक्टेड है। 1600 वाट में कंटिन्यू कम से कम 4.5 एम्पियर लेना चाहिए, लेकिन दोस्तों इसमें एम्पियर लेगा, छोड़ेगा, एम्पियर लेगा, छोड़ेगा। दोस्तों इस प्रॉब्लम को मैंने नाम दिया मिल्क मोड। जैसे मिल्क मोड क्या होता है दोस्तों, गर्म होता है, छोड़ता है, गर्म होता है, छोड़ता है, तो इसको मैंने नया नाम दे दिया मिल्क मोड। अब दोस्तों मिल्क मोड प्रॉब्लम को कैसे रिपेयर करेंगे, तो स्टेप बाय स्टेप फोकस करेंगे। इसका मैंने ड्राइंग यहाँ पे बना लिया है। अब ड्राइंग के माध्यम से पहले आपको थ्योरिकल समझाऊंगा। अगर आप इसको बेहतरीन तरीके से थ्योरिकल समझ जाएंगे ना, तो प्रैक्टिकल में 100% श्योर है कि आप समझ जाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे शुरू करते हैं। आपको यहाँ पे पता होगा कि हमारा ब्रिज रेक्टिफायर डायोड है, ये आपका न्यूट्रल हो जाता है और ये आपका फेस हो जाता है, दोनों एसी पॉइंट होता है। दोनों पे आपका कितना वोल्टेज जाता है, 220 वोल्ट एसी जाता है। ओके, जैसे एसी जाएगा दोस्तों तो ये क्या करेगा, दो आउटपुट डीसी करेगा, एक करेगा यहाँ पे पॉजिटिव और एक करेगा यहाँ पे निगेटिव। अब हमारा जो पॉजिटिव यहाँ पे जाएगा उसको इंडक्टर कॉइल है, यहाँ पे ये हमारा इंडक्टर कॉइल है। ओके, अब दोस्तों यहाँ से सीधे हमारा वोल्टेज जो 350 वोल्ट डीसी बनेगा सीधे आईजीबीटी के सेक्शन के लिए जाएगा। ओके, अब हमारा जो निगेटिव वाला सेक्शन है इसको पकड़ना है। तो सबसे पहले दोस्तों ये जो निगेटिव सेक्शन हम ट्रैक को पकड़ेंगे, यहाँ पे पकड़ते जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको दो जंपर मिलता है, यानी शंट रेजिस्टेंस टाइप का यहाँ पे मिलेगा। एक दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो RK1 लिखा रहता है, जिसकी मोटाई ज्यादा रहती है। ओके, यहाँ पे दोस्तों एक और जंपर लगा रहता है J804, इसकी क्या रहती है, जो यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो मोटाई रहती है कम रहती है इसके तुलना में। ओके, अब दोस्तों दोनों का यहाँ पे क्या काम है, तो सबसे पहले यहाँ पे जो दोस्तों ट्रैक को देख रहे हैं, ये ट्रैक हमारे आईजीबीटी के एमीटर को जाता है। ये हमारा जो ट्रैक है ये आईजीबीटी को एमीटर को जाता है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ से दोस्तों यही ट्रैक हमारा यहाँ से दोस्तों ये जो पीसीबी में आप देखते हो निगेटिव पॉइंट, पावर सप्लाई हो या आपका समझ लो माइक्रो कंट्रोल आईसी के आसपास का जितने नेगेटिव पॉइंट होता है ये आपका कॉमन रहता है। यही वाला आपका पॉइंट पूरी पीसीबी में क्या रहता है दोस्तों, बिछा हुआ रहता है जाल जैसा निगेटिव पॉइंट, ये समझ लेना आप। ओके, अब दोस्तों इंपॉर्टेंट होता है, एक तो हो गया, अब ये दूसरा आप देखते हो यहाँ पे जंपर जो एकदम पतला रहता है, इसका इंपॉर्टेंट वर्किंग है। कैसे? तो सबसे पहले दोस्तों इस ट्रे को हम चेक करेंगे। यहाँ से सीधे जाएंगे दोस्तों तो एक जंपर लगा रहता है SMD package में। यहाँ पे एक जंपर लगा रहता है, जो जंपर के पास में एक कोड लिखा रहता है J007 code लिखा रहता है। यहाँ पे एक जंपर लगा रहता है। अब जंपर के बाद दोस्तों ये हमारा निगेटिव ट्रैक हो गया, फिर यहाँ से ट्रैक आगे बढ़ेगा। ओके, ये हमारा ट्रैक आगे बढ़ेगा। आगे बढ़ने के बाद दोस्तों एक यहाँ पे कंपोनेंट आपको मिलेगा, क्या मिलेगा दोस्तों? एक PF मिलेगा। ओके, यहाँ पे PF मिलेगा जिसकी वैल्यू क्या रहती है? 104 रहती है। यहाँ पे PF की वैल्यू क्या है? 104 है। वो PF कैसे लगा रहता है दोस्तों? ये हमारा जो निगेटिव वाला पॉइंट है यहाँ से और यहाँ के बीच में PF लगा रहता है। अब PF दोस्तों आपको पता होगा फ्रीक्वेंसी को क्या करता है, स्टोर करने का काम करता है, इसके नाम से यहाँ पे PF लगा देते हैं। अब फिर इसी ट्रैक को हम चेक करेंगे, ऐसे ट्रैक करके चेक करते जाएंगे, यहाँ से ऐसे चेक करते जाएंगे, यहाँ चेक करते जाएंगे दोस्तों, ऐसे यहाँ पे। अब जैसे यहाँ पे आओगे दोस्तों तो आपको SMD package में एक रेजिस्टेंस मिलेगा, जो रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या रहेगी दोस्तों? 390 ओम की रहेगी SMD package में। उसके बाद में दोस्तों सीधे यहाँ से आगे बढ़ोगे तो आपको मिलेगा वेरिएबल रेजिस्टेंस यानी प्रीसेट। प्रीसेट कितना का रहता है दोस्तों? प्रीसेट पे आप 501 नंबर देखते हो, वहां पे लिखा रहता है 5001। यहाँ पे इसकी वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो 500 ओम की आएगी। कितने की आएगी दोस्तों? 500 ओम की वैल्यू इसकी आएगी। ओके, यहाँ पे प्रीसेट देख सकते हैं, इसका सिंबल है। अभी यहाँ पे प्रीसेट में आ गया, यहाँ पे ट्रैक, यहाँ पे रेजिस्टेंस के बाद में फिर दोस्तों प्रीसेट से होके आपका ट्रैक सीधे आगे जाएगा। ओके, यहाँ से ट्रैक आपका आगे जाएगा, ऐसे आगे जाएगा। दोस्तों यहाँ पे PCB में देख सकते हैं कि यहाँ पे R9 लिखा रहता है, कितना? R99। Okay, यहाँ पे R99 लिखा रहता है। ये वाला पॉइंट एक हो गया और ये वाला पॉइंट हो गया। ओके, यहाँ पे लेकिन कंपनी यहाँ पे समझ लो जो डिजाइन करती है PCB का, यहाँ पे आपको कुछ कंपोनेंट नहीं है। यहाँ पे R99 लिखा है लेकिन यहाँ पे कुछ कंपोनेंट नहीं है। इसका मैं प्रैक्टिकल करूंगा तो आपको बताऊंगा इंपॉर्टेंट, इसको आप नोट कर लेना। ओके, फिर दोस्तों इसी ट्रैक को हम चेक करेंगे, यहाँ पे ट्रैक को चेक करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे। फिर दोस्तों ये वाला ट्रैक हमारा कहाँ पे जाएगा? IC के, समझ लो ये दोस्तों IC के हमारा जो जाएगा दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं 17 नंबर पिन पे जाता है, यहाँ पे आपका 17 नंबर पिन पे जाएगा। उसके बाद में दोस्तों 17 नंबर पिन और 16 नंबर पिन, दोनों पिन इंपॉर्टेंट है। किसके लिए दोस्तों? जो आपका यहाँ पे समझ लो प्रीसेट से जो फ्रीक्वेंसी आती है, जो यहाँ पे सिग्नल आता है, यहाँ पे 16 और 17 नंबर, 16 नंबर पिन दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट किस लिए है? क्योंकि दोस्तों 16 नंबर पिन से और 17 नंबर पिन पे दोनों के बीच में एक फीडबैक के लिए रेजिस्टेंस लगा रहता है। ओके दोस्तों कितने का लगा रहता है? 680 के का। यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत ज्यादा है, 680 के, इसको नोट कर लेना। ओके, और दोस्तों एक यहाँ पे PF भी लगा देते हैं, कौन कितने का? 104 का यहाँ पे PF लगा देते हैं। दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। ओके, अब दोस्तों बात करने वाले सबसे पहले आपके पास ऐसा प्रॉब्लम आता है कि गर्म होता है छोड़ता है, तो आप कहाँ पे मिस्टेक करते हो? ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे PCB में देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे उन्होंने क्या मिस्टेक किया है जो यहाँ पे रिपेयर कर रहे थे।
तो दोस्तों ये वाला मैंने आपको जंपर बताया था, ये वाला जंपर जो आपका जंपर नंबर है J804, okay, AJ084 jumper है दोस्तों। ये वाले जंपर आपका समझ लो यहाँ से आता है, उसके बाद दोस्तों यहाँ से ऐसे होके जाता है जंपर के बाद, यानी समझ लो यहाँ से आता है, यहाँ से होके ऐसे आता है। लेकिन दोस्तों ये जो आप ट्रैक देख रहे हो, कौन सा ट्रैक दोस्तों, जो आपका यहाँ पे निगेटिव वाला ट्रैक होता है, उन्होंने क्या किया दोस्तों, जो वायर होता है इसी ट्रैक में ये वाला जो ट्रैक होता है इसको इसी जंपर में जोड़ दिए हैं। तो इसमें क्या होगा दोस्तों, आपको यहाँ पे समझ लो प्रीसेट को भी चेंज करके यहाँ पे देख लिए हैं, आपको यहाँ पे बता रहा हूँ प्रीसेट भी यहाँ पे नया लगा के देख लिए हैं। यहाँ पे SMD package में रेजिस्टेंस जो लगा रहता है इसको भी नया लगा कर देखती हैं। और यहाँ पे आपको बताया था ना कि R99 लिखा रहता है, तो यहाँ पे भी उन्होंने बाईपास करके देख लिया। इसका इंपॉर्टेंट होता है कि आप इसको बाईपास भी कर दोगे तो आपका इंडक्शन सही हो जाता है। यहाँ पे उन्होंने बाईपास करके भी देख लिया। लेकिन दोस्तों उन्होंने क्या मिस्टेक किया तो यहाँ पे आपको ने बता दिया, यहाँ पे मिस्टेक किया है। तो सबसे पहले दोस्तों इसको नोट कर लेना। अगर ये क्या होता है दोस्तों, 80% यहाँ से ट्रैक जल जाता है, 80% अगर ट्रैक जल जाता है तो याद कर लेना, एक तो जो यहाँ पे यहाँ से यहाँ एक जंपर लगा रहता है और यहाँ से लेके यहाँ 104 का PF लगा रहता है। ओके, जब भी ये ट्रैक जलेगा तो नोट कर लेना, जो आपका IGBT का एमीटर वाला पॉइंट होता है वहीं से आपका समझ लो कहाँ पे मेन निगेटिव, जो PCB में निगेटिव पॉइंट देखते हो, मान लो ये हमारा निगेटिव पॉइंट होता है, ये वाला निगेटिव पॉइंट हो गया, ये निगेटिव पॉइंट हो गया, ये आपका सीधे IGBT के एमीटर से आएगा, IGBT के एमीटर से आ जाएगा। ओके, लेकिन दोस्तों अगर मान लो कि अगर आप एमीटर के बजाय आप इससे ले लेते हो, कहाँ से ले लेते हो दोस्तों, आपका यहाँ पे जो J804 लगा है, जो आपका समझ लो शंट रेजिस्टेंस जो लगा हुआ है, यहाँ पे शंट जंपर लगा हुआ है, अगर आप यहाँ से कनेक्ट कर देते हो इसके बजाय, तो आप कुछ भी कर लो, आप IC भी चेंज कर लो, इसको भी चेंज कर लो, ये फीडबैक को भी चेक कर लो, तो आप प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको कुछ नहीं करूंगा, मैं यहाँ पे देखेंगे मैं क्या करूँगा, तो यहाँ से जो जंपर है सीधे मैं यहाँ पे यानी इसमें लगा दूंगा, आपका यहाँ प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो देख सकते हैं कि मैंने यहाँ से लेके यहाँ पे जो जंपर नियम के अनुसार लगना चाहिए वहां पे मैंने लगा दिया। अब इंपॉर्टेंट बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे अगर PF लगाओगे तो चल पाएगा कि नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप PF लगा भी सकते हो, नहीं भी लगा सकते हो। ओके, अगर PF लगा दोगे तो सबसे बढ़िया रहेगा प्रोटेक्शन के लिए, आपका जो फ्रीक्वेंसी आता है इधर से तो उसको क्या करेगा, PF charging कर लेगा। ओके, तो यहाँ पे PF 104 का यहाँ से लेके लगा भी सकते हो, नहीं भी लगा सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करते हैं। ओके, अभी दोस्तों हम इसको क्या करते हैं, ट्राई करते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, सबसे पहले अगर मान लो कि यहाँ पे SMD resistance जल जाता है 390 ओम का, प्रीसेट भी आपका ओपन होता है, तो SMD resistance दोस्तों R99 जो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या कर रहा हूँ अभी दोस्तों, यहाँ से मैंने आपको बता दिया कि 270 ओम का रेजिस्टेंस लगा सकते हो। अगर 270 ओम का रेजिस्टेंस नहीं है तो 390 ओम का लगा सकते हो, लेकिन यहाँ पे परफेक्ट के लिए 270 ओम का रेजिस्टेंस लगाओगे, SMD package में यहाँ पे लगा सकते हो। ओके, अब बात करने वाले हैं दोस्तों, अगर यहाँ पे 270 ओम का रेजिस्टेंस लगाते हो, कहाँ पे, R99 लिखा रहता है। तो क्या दोस्तों 501 के प्रीसेट लगाना जरूरी है, 390 का रेजिस्टेंस लगाना जरूरी है? तो नहीं। ओके, ये दोनों कंपोनेंट का लगाना जरूरी नहीं है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपने देखो ये वाला ट्रैक यहाँ से जाके यहाँ से आया, लेकिन दोस्तों प्रीसेट को आप क्या कर रहे हो, प्रीसेट 501 का है तो प्रीसेट के बजाय यहाँ पे आपने 270 का रेजिस्टेंस तो लगा दिया, लेकिन दोनों कंपोनेंट को लगाना जरूरी नहीं है। ये आपका प्रॉब्लम यहाँ हो गया। अभी इसका दोस्तों मैं डेटा शीट बना रहा हूँ, लगभग समझ लो यहाँ पे 3.5 वोल्टेज जो आपको पता होगा, ये आपका लो वोल्टेज का होता है, 1.5 हाई वोल्टेज का होता है, ये IGBT के लिए जा रहा है, PMW section के लिए जा रहा है। ये बहुत सारे इसका डेटा मैं निकाल लूंगा और पूरा डायग्राम देख सकते हैं, मैं डायग्राम बनाना शुरू कर दिया हूँ। प्रॉपर डायग्राम आपको धीरे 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 आपको बनाते मिलेगा और जो जो प्रॉब्लम क्रिएट होता है ये प्रॉब्लम आपको धीरे धीरे मिलेगा। अब इसको मैं आपको चेक करके बता रहा हूँ कि दोस्तों यहाँ पे अपने इंडक्शन को ऑन करता हूँ तो पहले 1600 वाट में गर्म हो रहा था, छोड़ रहा था। अभी देख सकते हैं 1600 वाट में आपका एम्पियर पहले के तुलना में। ओके, तो पहले क्या हो रहा था, अभी क्या हो रहा था। पहले हमारा एम्पियर छोड़ रहा था, पकड़ रहा था, यानी मिल्क मोड में था। अभी हमारा यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे आप फोकस किए होंगे कि एक छोटी सी प्रॉब्लम थी, जंपर वायर को कहाँ पे लगाना चाहिए और उन्होंने जंपर वायर को कहाँ पे लगाया है, उसके वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट नहीं हो पा रहा था। ओके, जैसे मान लो जंपर को मैं फिर से जहां पे लगना चाहिए वहां पे लगा दिया तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। छोटी छोटी सी दिक्कत होती है, लेकिन हमारे जितने टेक्नीशियन भाई उसमें समझ लो उलझ जाते हैं। लेकिन ये वीडियो को पूरा वाच जो जो किया होगा, डायग्राम पे जो जो फोकस किया होगा, अगर वो वीडियो को और डायग्राम को नोट कर लेता है ना, तो कभी एक प्रॉब्लम को आप नहीं फंसोगे। ओके, अगर दोस्तों मान लो कि आपको घर बैठे इंडक्शन का कंपोनेंट चाहिए तो गूगल में जाना है, rajinduction.com को सर्च करना है। मेरा एक वेबसाइट बना हुआ जो मेरे नाम से, Raj Induction के नाम से, वहां पे बहुत सारे इंडक्शन का कंपोनेंट और जो जो वीडियो मैं बनाता हूं, जैसे इसका डायग्राम, सब डायग्राम वगैरह वहां पे मिलता है। और वहां पे आर्टिकल लिखना भी शुरू कर दिया हिंदी और इंग्लिश में। ओके, आपको जो जो कंपोनेंट का जरूरत पड़े और जितना पीस का आपको जरूरत पड़े उसको आप देख लो। और दोस्तों डिस्क्रिप्शन में चाहे ऊपर में व्हाट्सअप नंबर देता हूँ, ओनली फॉर व्हाट्सअप नंबर, और वहां पे दोस्तों क्या करो, एक लिस्ट बना लो और मेरे व्हाट्सएप पे सेंड कर दो। तो जैसे मेरे पास सेंड करोगे तो इस टाइप का एक कोटेशन आपको सेंड किया जाएगा PDF file के रूप में और आपके पास पहुंच जाएगा। मेरे ऊपर भरोसा करते हो, मेरे वीडियो से कुछ नया नया सीखने के लिए मिलता है, तो मेरे ऊपर विश्वास करके आप अमाउंट को पे कर दो, आपका सामान 10 दिन के अंदर में चला जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो व्हाट्सएप नंबर है मेरे कस्टमर व्हाट्सएप में सेव हो जाएगा। अगर मेरा कस्टमर बन जाते हो तो उसके बाद आपको फायदा ही फायदा होता है। वो हमारे 2000 लगभग कस्टमर बन चुके हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों वीडियो कैसे लगा। क्या दोस्तों इसके बाद इस टॉपिक पे वीडियो बनाना चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए, इसको भी मेरे को आप बताइएगा। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो, अगर नई नई जानकारी आपको मिलती है तो प्लीज दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। ओके दोस्तों, वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। मैं राज।